हेलो दोस्तो मेरा नाम है आरवी अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं साड़े साथ हजार से साड़े आठ हजार के आसपास तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा मैं आप सभी के लिए कर आया हूँ रियलमी का और वीवो का बहुती शांदार मोबाइल जो आपको साड़े साथ से साड़े आठ हजार के असपास मिलते हैं तो इस वीडियो के अंदर मैं करूँगा इन दोनों में सबसे बड़ी आपके लिए एक कॉंसर हैगा इन के अंदर क्या-क्या कमिया है, क्या-क्या च्छा यह है तो वीवो के Y81i के अंदर बॉक्स आपको मिल जाता है कुछ इस तरीके से वाइट कलर के अंदर बागई back side से आप specifications पड़ सकते हैं आपको क्या-क्या मिल जाती है इसके ओपर आपको MRP मिलती है 10,990 रुपे की और ये आपको flip card पे मिल जाएगा आप online खरीच सकते हैं 8,000 के आसपास बाकी दूसरी तरफ है हमारे पास realme c1 इसका box भी आपको white color के अंदर red and white color के अंदर इसके अंदर आपको MRP मिलती है नीचे की तरफ 8,990 रुपे की ये आपको मिल जाएगा 7,500 के आसपास तो ये 1,000 रुपे सस्ता है वीवो के mobile से बाकी चलिए बिना वक्गवा अंबॉक्स कर लेते हैं realme के c1 को तो जैसे ही आप इसको अंबॉक्स करेंगे तो इसके अंदर सबसे पहले आपको रखवा मिल जाता है एक mini box जिसके अंदर आपको लगवा मिल जाता है SIM ejector tool और अंदर की तरफ रखेवे मिल जाते हैं आपको कुछ user manual तो आप देख सकते हैं इसके अलाव आपको रखवा मिल जाता है एक simple सा transparent cover जो की काफी अच्छी बात है और अच्छी quality में आपको cover मिल जाता है बाकी box के अंदर आपको रखवा मिल जाता है mobile एक wrapper के अंदर इसका detail look अभी देखेंगे इससे पहले देख लेते हैं box के अंदर आपको और क्या-क्या मिल जाता है तो इस mobile के अंदर आपको रखवा मिल जाता है box के अंदर एक charger तो box के अंदर जो आपको charger मिल जाता है काफी बड़ा लेकिन इसके अंदर आपको output मिलता है specifications आप पढ़ सकते हैं 5 watt 1 ampere का तो एक fast charger आपको इस mobile के साथ नहीं मिलता है बाकी charger की quality काफी अच्छी है इस तरफ आपको ओपो की branding मिल जाती है इसके अलावा box के अंदर देख लेते हैं आपको एक रखी वी मिल जाती है data cable data cable की length भी काफी अच्छी है और इसकी quality भी काफी अच्छी है thickness काफी अच्छी है और इसके अंदर आपको USB to micro USB cable मिलती है type C cable इस mobile के साथ आपको नहीं मिलती है चलिए अब unbox कर लेते हैं Vivo Y81i को तो जैसे ही आप इसको unbox करेंगे इसके अंदर भी सबसे पहले आपको रखवा मिल जाता है बाकी इसके अलावा इसके अंदर आपको रखवा मिल जाता है उपर की तरफ एक mobile इसके अंदर आपको wrapper में mobile मिल जाता है detail look अभी देखींगे इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको इस mobile में और क्या-क्या मिलता है तो एक लगावा मिल जाता है आपको SIM Ejector Tool इस तरीके से काट के अंदर और इस mobile के अंदर आपको रखवा मिल जाता है अंदर की तरफ एक data cable तो data cable की quality scheme आपको दिखा देता हूँ आपको normal मिल जाती है और इसकी length भी काफी अच्छी है realme C1 की तरह बाकी इसके अंदर भी आपको USB to micro USB केबल ही मिलती है टाइप C केबल इस mobile के साथ भी आपको नहीं मिलती है तो दोनों mobile scanner आपको type C केबल नहीं मिलती है ये छोटी सी कमी है इन दोनों mobile scanner बाकी एक रखवा मिल जाता है आपको ये बड़ा सा charger specifications आप पढ़ सकते हैं इसके अंदर आपको मिल जाते है output 5W 1A का ही तो fast charger आपको इन दोनों ही mobile से साथ नहीं मिलता है बाकी इसका जो weight है वो थोड़ा light लग रहा है realme के charger से तो उसकी quality जादा better लग रही थी इस charger से चली अब बात कर लेते हैं सबसे main चीज mobile के design के बारे में तो ये दोनों ही mobile से आपको मिलते हैं बहुत ही जादा glossy look के अंदर आपको mirror type का बिल्कुल शीशी की तरीके से look मिल जाता है realme C1 के अंदर back side पर और उसी तरीके से आपको देखने को मिल जाता है Vivo के अंदर भी design realme C1 का जो back panel है वो आपको थोड़ा glossy मिल जाता है बिल्कुल शीशी की तरीके से look देता है और आपको Vivo के अंदर जो back panel मिलता है वो थोड़ा plastic look के अंदर आपको देखने को मिल जाता है तो जादा mirror type का look आपको मिल जाता है realme C1 के अंदर बाकि आप देख सकते है दोनों ही mobile's के अंदर आपको back side से कुछ इस तरीके से design देखने को मिल जाता है इन दोनों ही mobile's के अंदर आपको fingerprint scanner नहीं मिलता है तो ये भी एक कमी है इन दोनों mobile's के अंदर बाकि और अच्छाई के बारे में बात करें realme C1 के अंदर आपको मिल जाता है back side पर dual camera दो camera मिल जाते है पहला camera है 13 megapixel का दूसरा है 2 megapixel का तो 1000 रुपे कम में ही इस mobile के अंदर आपको दो camera मिल जाते हैं ये इस mobile की खुबी है बाकि दूसरी तरफ vivo Y81i में आपको मिलता है 13 megapixel का single camera तो अगर आपकी दो camera की जरुवत है तो आपके लिए जादा बढ़िया realme C1 ही रहेगा इसके अलावा दोनों mobile को कर लेते हैं start और मैं आपको दिखा देता हूँ display के अंदर आपको colors के अंदर कितना फर्क देखने को मिल जाता है किस mobile की display जादा बढ़िया है display size के बारे में बात करें तो इन दोनों ही mobile के अंदर आपको 6.2 inches की display मिल जाती है तो काफी कमाल के size में आपको display मिल जाती है दोनों mobile के अंदर price के हिसाब से वो भी एक notch वाले display मिल जाती है तो आपको मैं करीब से दिखा देता हूँ इन दोनों mobile की display कैसी लग रही है edges और bezels के बारे में बात करी जाए तो इन दोनों mobile के अंदर price के हिसाब से आपको काफी कम edges मिल जाते हैं और bezels भी काफी कम हैं तो display के मामले में तो इन दोनों ही mobiles बहुत बढ़िया है दोनों में से आप कोई से भी ले सकते हैं बाकि इन दोनों ही mobiles के अंदर आपको मिलती है 2GB की RAM और 16GB की internal storage इसके अलावा left side से आप दोनों mobiles को देखेंगे तो आपको sim की tray मिल जाती है और Realme C1 में volume के buttons मिल जाते हैं left side पर बाकि नीचे की तरफ से आप देखेंगे दोनों mobiles को तो आपको charging का port मिल जाता है speaker मिल जाता है, mic मिल जाता है और 3.5 mm का jack मिल जाता है इसके अलावा right side पर आप देखेंगे तो Realme C1 में power का button दिया गया है और Vivo Y81i के अंदर आपको volume के buttons भी मिल जाते हैं power button के साथ इसके अलावा ऊपर के तरफ आपको कुछ देखने को नहीं मिलता इन दोनों mobiles के अंदर back side से देख सकते हैं आप complete design इन दोनों mobiles का कैसे लग रहा है इन दोनों ही mobiles के अंदर आप 2 sim card एक memory card तीन चीज़े एक साथ लगा सकते हैं उसके अंदर आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली और 2 geo के 4G के sim भी एक साथ चला सकते हैं front camera इन दोनों ही mobiles के अंदर आपको मिलता है 5 megapixel का तो price के हिसाफ से आपको normal performance मिल जाती है user interface आप देख सकते हैं दोनों mobiles के अंदर आपको screen पे ही सारी applications मिल जाती है आप right side पे swipe करेंगे आपको सारी applications मिल जाती है Vivo का weight है 143 gram के आसपास और Realme C1 का weight है 168 gram के आसपास तो Vivo का mobile काफी जादा हलका है Realme के mobile से बहुत जादा हलका लग रहा है हाथ में लेने के बाद इसके लावा Vivo में आपको मिल जाती है सवा 8 GB के आसपास 16 GB में से और सवा 7 GB के आसपास मिल जाती है आपको Realme C1 के अंदर इन दोनों ही mobiles के अंदर आपको Android का Oreo version Oreo 8.1 मिल जाता है प्रोसेसर के बारे में बात करें तो Snapdragon 450 प्रोसेसर आपको मिलता है Realme C1 के अंदर और Mediatek का A22 प्रोसेसर आपको मिलता है Vivo के अंदर बैटरी के बारे में बात करें तो 3260 mAh की बैटरी आपको Vivo Y81i के अंदर मिलती है और 430 mAh की बैटरी आपको मिलती है Realme C1 के अंदर तो काफी बढ़िया बैटरी आपको Realme C1 के अंदर मिल जाती है Vivo के मुबाइल से बाकी एक चीज और है मुबाइल जो है Vivo का काफी ज़्यादा lightweight लग रहा है बहुत ज़्यादा हलका और Realme का मुबाइल काफी ज़्यादा solid लग रहा है तो build quality के हिसाफ से ज़्यादा बढ़िया feeling जो आ रही है वो Realme C1 के अंदर आ रही है Vivo के मुकाबले में चली बात कर लेते हैं आपको इन दोनों मुबाइल्स में कौन सा खरीदना चाहिए कौन से नहीं देखिए प्राइस के अंदर 1000 रुपे का ही फर्क है इन दोनों मुबाइल्स के अंदर जादा फर्क नहीं है इसके अलावब डिपेंड करता है आपको भरोसा किस बराण के ओपर जादा है आपको Realme के ओपर जादा भरोसा है या फिर आपको Vivo के ओपर जादा भरोसा है इसके बाद आपकी मेन जरूरत किस चीज़ की है देखिए अगर आपकी कैमरे की जरूरत है तो आपको Dual Camera Realme C1 में मिल जाता है जो की एक अच्छी बात है कम प्राइस के अंदर 1000 रुपे कम में ही आपको मिल जाता है दूसरी चीज़ अगर आपकी बैटरी की जरूरत है तो Realme C1 के अंदर ही आपको जादा बढ़िया बैटरी बैक अप मिलता है क्योंकि इसमें आपको 42 से 30 MS की बैटरी मिल जाती है तीसरे इसका डिजाइन जो है मुझे जादा बैटर जो लग रहा है वो Realme C1 का लग रहा है इसके अलाव आप डिस्प्ले के अंदर अगर आपकी डिस्प्ले की जरूरत है तो दोनों ही मुबाइल्स में आपको काफी अच्छे साइज में डिस्प्ले मिल जाती है लेकिन डिस्प्ले के कलर्स थोड़े जादा बैटर लग रहा है वीवो में और यूजर इंटरफेस भी थोड़ा जादा अच्छा लग रहा है रियल्मी C1 से बागी हर एक चीज़ को देखते वे मुझे रियल्मी C1 जादा बढ़िया लगा इन दोनों मुबाइल्स के अंदर अब आप मुझे बताईएगा आपको कौन सा पसंद आया ये चीज़ आप मुझे कमेंट सेक्षन के अंदर जरूर बताईएगा वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को जरूर लाइक करके जाईएगा चैनल पर आप नए है तो सब्सक्राइब कर लिएगा उसके साथ बैल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियो आप तक पहुँचती रहें इसके लावा वीडियो अगर आपको helpful लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दिएगा WhatsApp फेस्बूक पे मिलते हैं नए स्वीडियो के अंदर किसी नई कंपैरिजन के साथ तब तक के लिए टेक केर